दोस्तों, आज की वीडियो में डिस्कस करूँगी बोरोन पोषक तत्व के बारे में। बोरोन का फसलों में क्या महत्व होता है, क्या इसका कार्य होता है, इसकी कमी आप कैसे पहचान कर सकते हैं, कितनी मात्रा में कौन सी अवस्था में फसलों में आवश्यकता होती है, किस तरीके से आपको बोरोन फसलों में देना चाहिए, यानी कि स्प्रे से ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलता है या ड्रिप से या फिर ड्रेंचिंग से। उसके साथ ही कौन सी अवस्था में आपको बोरोन पोषक तत्व फसलों में देना चाहिए, प्राइस, डोज, combination, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में कवर करूँगी। आज का वीडियो हर फसल के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो बिना स्किप किए कंप्लीट जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Anita Singh, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Indian organic journey. दोस्तों, वीडियो शुरू होने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे सारे लेटेस्ट अपडेट आप तक फटाफट पहुंचते रहें। फसलों में सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटाश जो कि प्राइमरी पोषक तत्व है, इनकी आवश्यकता होती है और इनके बाद में कैल्शियम, मैग्नीशियम और सल्फर जो कि सेकेंडरी पोषक तत्व है, उनकी आवश्यकता होती है। इनके बाद में माइक्रोन्यूट्रिएंट होते हैं। माइक्रोन्यूट्रिएंट में जैसे कि बोरोन, जिंक, निकल, मोलिब्डेनम वगैरह, इनकी आवश्यकता होती है। माइक्रोन्यूट्रिएंट में भी सबसे ज़्यादा फसलों में कमी देखने को मिलती है जिंक और बोरोन की। बोरोन की सबसे ज़्यादा डिफिशियंसी फसलों में आती है। तो सबसे पहले कि बोरोन का फसलों में क्या महत्व है, यानी कि बोरोन क्या काम करता है, क्यों आवश्यक होता है फसलों में। बोरोन पौधे और फसलों की अच्छी ग्रोथ के लिए और हेल्थ के लिए सबसे इम्पोर्टेंट होता है। बोरोन वेजिटेटिव ग्रोथ के समय और रिप्रोडक्टिव ग्रोथ के समय दोनों समय ही सबसे इम्पोर्टेंट रोल होता है बोरोन का। जैसे कि वेजिटेटिव ग्रोथ के समय पौध, पौधों की सेल वॉल बनने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट होता है। इसके बिना पौधे का जो एक प्रॉपर स्ट्रक्चर होता है वो स्ट्रक्चर नहीं बनेगा जब सेल वॉल का निर्माण नहीं होगा। तो स्ट्रक्चर के लिए सबसे इम्पोर्टेंट होता है बोरोन। सेकंड इसका काम सबसे इम्पोर्टेंट है वो है कि अन्य पोषक तत्व हैं जैसे कैल्शियम वगैरह, तो इनकी सप्लाई का काम भी करता है। रिप्रोडक्टिव ग्रोथ के समय सबसे इम्पोर्टेंट होता है। इसकी वजह से ही ज़्यादा मात्रा में फ्लावर्स आते हैं, फ्लावर ड्रॉपिंग की समस्या कम आती है। फ्लावर ड्रॉपिंग की समस्या बोरोन की डिफिशियंसी की वजह से ही सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। उसके साथ ही अगर बोरोन प्रॉपर है, आपकी फसलों में कोई डिफिशियंसी नहीं है, तो ज़्यादा मात्रा में फल फूल आते हैं, साइज अच्छी बनती है, शाइनिंग अच्छी बनती है, यानी कि अच्छी ग्रोथ और अच्छी प्रोडक्शन के लिए बोरोन सबसे इम्पोर्टेंट होता है माइक्रोन्यूट्रिएंट में। इसकी कमी आप कैसे पहचान कर सकते हैं कि आपकी फसलों में बोरोन पोषक तत्व की कमी है? एक तो पौधे की हाइट कम रहेगी, जो नॉर्मल ग्रोथ होनी चाहिए, नॉर्मल जितनी लंबाई होनी चाहिए, प्रॉपर जो एक पौधे की ग्रोथ होती है वो नहीं होगी, हाइट कम रह जाएगी, यानी कि इंटरनोड की दूरी कम रह जाएगी। एक तो ये पहचान है वेजिटेटिव ग्रोथ के समय।
और फ्लोरिंग के समय फ्लावर्स कम मात्रा में आते हैं और फ्लावर ड्रॉपिंग की समस्या भी ज़्यादा देखने को मिलती है। उसके साथ ही रूट डेवलप भी प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाती है, यानी जड़ों के अच्छा विकास भी पौधे में नहीं हो पाता है। फ्रूट जो भी बनेंगे वो फटने की समस्या भी हो सकती है, या फिर फ्रूट बहुत ज़्यादा हार्ड बनते हैं, जो एक तरीके से नॉर्मल जो फ्रूट होता है उससे बहुत ज़्यादा हार्ड बनता है फ्रूट बोरोन की डिफिशियंसी से, और अक्सर ये खरबूजे की फसल में सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। उसके साथ ही फल टेढ़े मेढ़े बनेंगे, जो भी एक नॉर्मल प्रॉपर शेप होती है वो शेप में फल नहीं बनेंगे, और जो भी फसल होगी वो अंदर से खोखली होगी, तो ये प्रॉपर वजन भी नहीं बैठ पाता है इस वजह से, तो ये बोरोन की डिफिशियंसी ही होती है। अब दोस्तों कि बोरोन को फसलों में कौन सी अवस्था में देना चाहिए सबसे अच्छे रिजल्ट के लिए। अगर वेजिटेटिव ग्रोथ के समय आपने सारे फर्टिलाइजर डाल दिए फिर भी ग्रोथ प्रॉपर नहीं हो पा रही है और ऊपर का टिप जहां से ब्रांच निकलती है, शाखाएं निकलती है, जहां से मेन टिप है वो टिश्यू अगर ग्रोथ नहीं हो रहा है वहां पे, तो फिर ये बोरोन की डिफिशियंसी है, उसी समय आपको चिलेटेड बोरोन का स्प्रे कर सकते हैं या फिर बोरिक एसिड अपनी फसलों में दे सकते हैं, यानी कि फसलों में बोरोन देना चाहिए। अगर आपकी प्रॉपर ग्रोथ है क्रॉप की तब भी कम से कम एक बार जैसे ही फ्लोरिंग स्टेज शुरू हो जाए उस समय एक टाइम आपको जरूर यूज करना है। आप चाहे स्प्रे कर सकते हैं, चाहे आप ड्रिप से चला सकते हैं, चाहे आप ड्रेंचिंग कर सकते हैं, सभी का अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। बोरोन दोस्तों बहुत सारी कंपनियों का आता है, जैसे कि इफ्को का है या फिर कोरोमंडल का है या फिर K+S Fertilizer जो आप मेरे पास देख रहे हैं इनका है। तो बहुत सारी कंपनियों का आता है, सभी का अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। किसी भी कंपनी का बोरोन आप यूज कर सकते हैं। और जो मेरे पास K+S Fertilizer का बोरोन है ये 500 ग्राम के पैकेट पे एमआरपी है दो सौ पचास रुपये और लगभग दो सौ रुपये के समथिंग 500 ग्राम का पैकेट मार्केट में अवेलेबल हो जाता है। तो प्राइस बहुत ज़्यादा नहीं है और इसका रिजल्ट बहुत अच्छा मिलता है। इसको भी आप स्प्रे कर सकते हैं, ड्रिप से चला सकते हैं या फिर ड्रेंचिंग कर सकते हैं। स्प्रे के लिए परफेक्ट डोज रहेगी दोस्तों, कोई सा भी 20% अगर आप बोरोन लेते हैं तो बेस्ट रिजल्ट रहेगा कि एक ग्राम पर लीटर के हिसाब से घोल तैयार करके फसलों में यूज करना है और एक एकड़ के लिए 250 ग्राम तक बोरोन आप यूज कर सकते हैं। सफिशिएंट डोज है, इससे ज़्यादा आपको बोरोन यूज नहीं करना है। दोस्तों आप अपनी क्रॉप में कौन सा बोरोन यूज करते हैं, बोरिक एसिड या फिर बोरोन 10% या 14% या 20%, comment करके ज़रूर बताएं और कितने में आप परचेज करते हैं ये भी comment करके ज़रूर बताएं। जानकारी अच्छी लगी है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा किसान दोस्तों तक शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।